Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश आंगनबाड़ी रिक्रूटमेंट 2024 का ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म प्रोसेस के बारे में। कैसे आपको आंगनबाड़ी रिक्रूटमेंट 2024 का फॉर्म फिल करना है अपने मोबाइल से घर बैठे। साथ ही इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल में न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दे ताकि आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। इसका ऑनलाइन अप्लाई का पोर्टल का लिंक आपको मिल जाएगा हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में। फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले अप्लीकेंट का यहाँ पे आपको नाम फिल करना होगा, तो अप्लीकेंट का जो भी नाम होगा वो फिल करेंगे। फादर का नाम आपको फिल करना है, डिस्ट्रिक्ट आपको या ज़िला आपको सेलेक्ट करना है, तो जो भी ज़िला या डिस्ट्रिक्ट होगा वो आप सेलेक्ट करेंगे। मोबाइल नंबर फिल करना है, आधार नंबर फिल करना है और आपका आपका जो मेल आईडी होता है वो आप फिल करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऊपर क्या स्क्रॉल करना है, कैप्चा कोड मिल जाता है। कैप्चा कोड को आपको इस वाले बॉक्स में फिल करके आपको यहाँ पे पंजीयन करें या रजिस्ट्रेशन में आपको क्लिक कर देना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं रजिस्ट्रेशन कर लेता हूँ। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर में ओटीपी आएगा। ओटीपी को आपको इस वाले बॉक्स में सिंपली फिल करेंगे। फिल करने के बाद आपको ये जो कैप्चा कोड होता है आपको एज it is यहाँ पे फिल करना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं फिल कर लेता हूँ। आपको इसका कैप्चा कोड जो होता है वो फिल करने में कोई भी गलती नहीं करना है, नहीं तो आपका जो होता है नेक्स्ट जो प्रोसेस होता है वो आपका नहीं होने वाला है। सिंपल यहाँ पे कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई में क्लिक कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जैसे रजिस्ट्रेशन हो जाता है, इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर फिल करना है। ये कैप्चा कोड को आपको एज it is वाले बॉक्स में फिल करके लॉगिन कर लेना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फॉर्म होता है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे व्यक्तिगत विवरण फिल करना होगा, फिर से आपको यहाँ पे व्यक्तिगत विवरण फिल करना होगा, शैक्षणिक योग्यता फिल करना होगा, अपलोड करना होगा फोटोग्राफ, सिग्नेचर, घोषणा करके यहाँ से आपको डिक्लेयर करके फाइनली सबमिट कर देना है। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जनपद का नाम सेलेक्ट करना होगा, तो जो भी जनपद का नाम होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इससे पहले ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है वो आपको रीड करना है। परियोजना आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका परियोजना होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे ग्रामीण है, शहरी है, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। ग्रामीण है तो ग्रामीण, शहरी है तो शहरी करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे आपका जो ग्राम पंचायत होता है या वार्ड का नाम आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे आपका जो आंगनबाड़ी जो केंद्र होता है वो आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको करना क्या है, आपका जो आवेदक का यहाँ पे आपको नाम आपको फिल करना है। जैसे कि अगर आपका यहाँ पे कुमार है या कुमारी है या श्रीमती है, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप शादीशुदा हैं तो आपको यहाँ पे श्रीमती सेलेक्ट करना है। अगर आप कुमारी है तो आप यहाँ पे कुमारी सेलेक्ट करना है।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका नाम क्या करना है, हिंदी में आपको टाइप करना है, अंग्रेजी में आपको क्या करना है, आपका नाम इस वाले बॉक्स में फिल करना है। पिताजी का नाम आपको यहाँ पे दे देना है अंग्रेजी में। ऐसे ही आपको क्या करना है, माताजी का नाम आपको फिल करना है। डीओबी आपको सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डीओबी होता है इस कैलेंडर के माध्यम से आपका डीओबी सेलेक्ट करना है। इसके पश्चात आपको यहाँ पे आगे बढ़े में या आगे आप यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका व्यक्तिगत विवरण आपका यहाँ पे टू आपका यहाँ पे फिल करना होगा। तो इसमें आपको यहाँ पे आपका जो श्रेणी होता है वो आपको यहाँ पे श्रेणी आपको सेलेक्ट करना होगा, कौन सा श्रेणी से बिलोंग करते हैं या कास्ट जो होता है वो आप कौन सा यहाँ पे बिलोंग करते हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो इनमें से आपका जो भी कास्ट कैटेगरी होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्तमान जो होता है आपका यहाँ पे आवेदिक यहाँ पे स्थिति आपको सेलेक्ट करना होगा। मतलब अगर आप विधवा हैं, तलाकशुदा हैं तो आप यहाँ पे इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे अन्य का जो होता है यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप विधवा हैं, तलाकशुदा हैं तो उसका प्रमाण पत्र का जो क्रमांक नंबर होता है वो आपको देना होगा। इसका जो प्रमाण पत्र होता है किसने इशू किया है उसका पद का नाम आपको देना होगा। सर्टिफिकेट होता है आपको अपलोड करना होगा जो कि आपका बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो निवास प्रमाण पत्र होता है उसका यहाँ पे क्रमांक देना होगा। उसका आवेदन का जो क्रमांक होता है वो आपको देना होगा निवास प्रमाण पत्र। ऐसे ही आपका जाति और आय जो होता है वो आपको यहाँ पे उसका जो क्रमांक जो होता है वो आपको देना होगा। आवेदन क्रमांक और साथ में आपका प्रमाण पत्र का जो क्रमांक होता है वो आपको देना होगा इस वाले बॉक्स में। Then यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपके पास बीपीएल श्रेणी में आते हैं तो आप इस वाले बॉक्स में येस या नो में क्लिक करके इसकी जानकारी दे सकते हैं। Then यहाँ पे आपको अगला में क्लिक कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके बाद आपका जो अगला स्टेप आता है वो आपका यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो सबसे पहले आपका जो हाई स्कूल होता है इसका जानकारी देना होगा। हाई स्कूल में सबसे पहले आपका जो स्कूल का नाम होता है इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे। पहले से मैंने यहाँ पे फिल कर रखा है। बोर्ड का नाम को देना है, यहाँ पे पासिंग का ईयर देना है, पूर्णांक आपको देना है, मतलब आप, आपका जो भी पूर्णांक होगा वो देंगे। यहाँ पे आपका प्राप्तांक देना होगा, परसेंट यहाँ पे आपको देना होगा। आपका जो भी यहाँ पे हाई स्कूल का सर्टिफिकेट होगा या मार्कशीट होगा वो आप अपलोड करेंगे। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इंटरमीडिएट जो होता है आपका टेंथ प्लस ट्वेल्थ, उसका जानकारी आपको देना है। यहाँ पे आपको मार्कशीट अपलोड कर देना है। तो इस प्रकार आपके पास जो भी यहाँ पे क्वालिफिकेशन होगा उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे जानकारी को फिल करना है। फिल करने के बाद आपको सिंपल यहाँ पे अगला जो स्टेप होता है इसमें जाने के लिए आपको अगला में यहाँ पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप आता है photograph and signature upload section. तो आपको यहाँ पे बताया गया है कि आपका जो फोटो होता है वो आपका बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिग्नेचर भी आपका बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सबसे पहले आप यहाँ पे चूज़ फाइल में क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करके अपलोड कर देना है आपका फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। Then यहाँ पे आपको अगला में क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपका जो अगला स्टेप होता है वो आपका डिक्लेरेशन का या घोषणा का। तो आपको यहाँ पे घोषणा करना होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको घोषणा बॉक्स मिल जाता है। मैं यहाँ पे घोषणा करता हूँ या करती हूँ जो भी है वो आपको यहाँ पे डिक्लेयर करना होगा।
Then यहाँ पे आपको अगला जो स्टेप होता है उसमें जाने के लिए आप यहाँ पे अगला में क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो आवेदन होता है आपको फाइनली सबमिट हो जाएगा। इसके बाद अपना जो फाइनल प्रिंट आउट होता है वो आप यहाँ से निकाल सकते हैं भविष्य यूज भविष्य रेफरेंस के लिए। तो इस यहाँ पे इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश की है कि कैसे आप यहाँ पे उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी रिक्रूटमेंट 2024 का फॉर्म फिल करना है। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी मैंने आपको दे दिया है। अगर आपको जानकारी पसंद आएगा, वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे comment बॉक्स में comment करेंगे।